नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में आपका पुनः स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही यूट्यूब के पसंदीदा चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली है, आप पुरुष जातक हैं और देखिएगा आपकी हथेली का जो आकार है ये पूरी तरह से आयताकार है। एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व आपका है, एक जिज्ञासु प्रवृत्ति के व्यक्ति आप हैं और सकारात्मक सोच ज़्यादा हावी रहेगी जीवन में, इसका यहाँ पे चीज़ें दिखाई दे रही है। छल कपट से दूर रहेंगे और जो करियर का मामला यहाँ पे दिख रहा है, जिसमें मस्तिष्क से ज़्यादा कार्य चलता हो या बोलने से ज़्यादा कार्य चलता हो, ऐसे करियर आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा सुटेबल रहेंगे, बहुत उन्नति देने वाले रहेंगे। उनमें भी विशेषकर बृहस्पति से संबंधित जो कार्य है, चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो या कानून का क्षेत्र हो, ऐसे क्षेत्रों में अगर काम करने की सोच रहे हैं या काम कर रहे हैं तो आने वाले समय में आपको उन्नति भी अच्छी मिलेगी और कामयाबी बड़े स्तर की मिलेगी। शुक्र पर्वत पे अगर हम इन रेखाओं को देखते हैं जो वर्टिकल रूप में हैं, ये यहाँ से धीरे-धीरे ऊपर से बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो आपके प्रति कार्य के प्रति जुझारूपन दिखाई दे रहा है आपके अंदर। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे, जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं, छोड़ेंगे नहीं। इस प्रकार की चीज़ों को ये बता रहा है। जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ेगा, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, वैसे वैसे अगर हम यहाँ पे देखें तो आपकी जो पदोन्नति है वो भी स्पष्ट तौर से दिखाई दे रही है। दो बार आपको आने वाले समय में बड़ी उन्नति मिलने जा रही है, ये आपकी हथेली स्पष्ट कह रही है। दूसरी बात अगर हम देखें, यहाँ पे आपकी ये वाली उंगली एक सही रूप में अच्छी पोजीशन में दिखाई दे रही है, सही अनुपात में खड़ी है। आपकी मानसिक क्षमता बहुत अच्छी है और साथ में अगर हम देखें तो आध्यात्मिक क्षमता भी आपकी ज़बरदस्त दिखाई दे रही है। स्वाभिमानी रहेंगे, विवेक बहुत अच्छा रहेगा आपके अंदर। हाँ, दूसरों की मदद करने वाला व्यक्तित्व है, बुद्धिमान बहुत ज़्यादा है, भाग्य का निश्चित तौर पे जो है साथ मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक कर्मशील व्यक्ति आप यहाँ पे हैं, ये स्पष्ट दिख रहा है।
हम अगर यहाँ से बात करें आपकी जो है हृदय की लकीर की, ये इस प्रकार से जा रही है और तर्जनी उंगली मिडली उंगली के बीच में दृष्टिगत हो रही है और इस पे देवगुरु बृहस्पति का और शनि का प्रभाव पड़ रहा है। इन दोनों का बलाबल आ रहा है, जिसके कारण आपकी जो महत्वाकांक्षाएँ हैं वो शीर्ष स्तर पे पहुँच रही है। आप जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी रहने वाले हैं। आपकी सोच हमेशा बहुत आगे बढ़ने की रहेगी। आपकी इच्छाएँ भी एक टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी और इसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े आप पीछे नहीं हटेंगे। कोई जुगाड़ लगाना पड़ेंगे लगाएँगे, कोई एन के प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए आप करेंगे। ये आपका जो है हथेली की लकीर और इस पे पड़ने वाला ग्रहों का प्रभाव बता रहा है। ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक चिन्ह उभर कर आ रहा है। आमतौर पर ये मछली का चिन्ह कहा जाता है। ये आपके दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व को बता रहा है, एक न्यायोचित व्यक्तित्व को बता रहा है और अनुशासन प्रिय व्यक्तित्व को आपका निखार रहा है ये। दूसरी बात हम करें तो रहस्यमय विद्याओं की तरफ आपका रुझान बढ़ने वाला है और इसका नॉलेज भी आपको बहुत अच्छा रहेगा। धर्म और अध्यात्म वास्तव में क्या है, इसको पहचानने की जो ताकत है, ये रहस्यमय ताकत नेचुरल तरीके से, ये पावर नेचुरल तरीके से प्रकृति प्रदत्त आपके जीवन में उतर रही है। यहाँ पे देखें तो बृहस्पति से एक लकीर आती हुई स्पष्ट रूप में इस लकीर पे मिल रही है, जो इसकी शक्ति को दुगना कर रही है। और यहाँ पे एक विष्णु तिलक बन रहा है। विष्णु ही तिलक है, हृदय रेखा पे जो इस प्रकार का चिन्ह बनता है इसको विष्णु तिलक कहते हैं, शनि तिलक नहीं कहते हैं। भाग्य स्थान पे अगर कोई जो है इस प्रकार का जो है शनि पर्वत पे अगर तिलक बनता है इसको शनि तिलक कहते हैं। लेकिन हृदय रेखा में अगर कोई इस प्रकार का तिलक बन रहा हो और बृहस्पति का उस पर प्रभाव पड़ रहा हो तो बृहस्पति देवताओं के भी गुरु हैं, ऋषियों के भी गुरु हैं और हमारा हृदय के अंदर आत्मा निवास करती है, वो जो है नारायण का स्वरूप मानी जाती, इसलिए इसको विष्णु तिलक कहते हैं। तो आपका जो पंच तत्व हैं, आपके पंचभूत जिन्हें कहते हैं, फाइव एलिमेंट, शरीर के जो सातों चक्र हैं और आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियाँ हैं, पांच कर्म इंद्रियाँ हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके ऊपर साक्षात भगवान विष्णु की बहुत बड़ी कृपा है। और अगर आप अपने जीवन काल में अच्छे कार्य करते हैं, अच्छी राह पर चलते हैं, तो आपको किसी भी काम में अवश्य सफलता मिलेगी।
और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा आप समाज में खूब लोकप्रियता और सम्मान भी पाएँगे और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में आपकी गिनती होगी, ये यहाँ पे स्पष्ट तरीके से बता रहा है। तो एक कुछ बेहतरीन स्थिति आपकी हथेली में आ रही है, जो आगे के लिए शानदार स्थिति को पैदा कर रही है। आपके मस्तिष्क की रेखा देखें, ये भी बहुत सुंदर है, एक क्रिएटिव व्यक्तित्व को जन्म दे रही है। आपको यात्राओं का भी सुखद लाभ मिलता हुआ दिख रहा है और ये चीज़ आपके लिए बहुत कुछ लेके आएगी, ये बता रहा है। आपकी जीवन की रेखा पूरी तरह देखें तो केतु की तरफ आ रही है, बहुत शानदार है। लेकिन ऐसे लोगों की जो वास्तविक तरक्की होती है वो जन्म स्थान से दूर होती है। जन्म स्थान में रहकर ये लोग बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं कर पाते हैं। तो और लेकिन कर्म ऐसे किए जाएंगे कि अंत में साक्षात मोक्ष की प्राप्ति, परिनिर्माण की प्राप्ति स्पष्ट दिखाई दे रही है। एक सुंदर और सौभाग्यशाली कर्म आपके द्वारा हो रहे हैं, चाहे परिस्थितियां कोई भी हो। जीवन की एक सहयोगी रेखा भी धीरे धीरे उभर रही है और इसका आने वाले समय में ठोस प्रभाव पड़ेगा। जीवन में अगर कोई संकट होगा, कोई अगर कठिनाइयां होंगी बहुत बड़े रूप में, तो ये रेखा उसकी हरण कर लेंगे, आपको उससे बचा लेंगे। ये गॉड गिफ्टेड रेखा है। दूसरी बात, निश्चित ही जैसे जैसे ये बढ़ेगी आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। साक्षात रूप में, प्रैक्टिकल रूप में दो चार सालों में आप इसका अनुभव करेंगे कि एकाएक दूसरों का सहयोग आपको अच्छा मिल रहा है। जीवन में भगवान की बहुत बड़ी कृपा है आपके अंदर, ये आप साक्षात अनुभव करने बैठ जाएंगे। और आपके अंदर जो प्रतिभा है, जो तीव्र बुद्धि बहुत अच्छे रूप में है, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म मिलता हुआ दिख रहा है और अनायास चीज़ें बदल रही है। आपके अंदर जो सोचने समझने की शक्ति है वो विशेष रूप से उभर कर आएगी, इसका लाभ अच्छा प्राप्त होगा। ऐसा भी व्यक्तित्व उभर कर आएगा कि एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे और आपका व्यक्तित्व भी अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा और एक वर्चस्व स्थापित करने वाला रहेगा, ये दिखाई दे रहा है। लेकिन थोड़ा शुक्र का प्रभाव पड़ रहा है आपको हल्के रूप में अगर हम कहें तो लापरवाही के गुणों से हमेशा बच के रहना चाहिए। यहाँ पे देखेंगे तो एक रेखा ये उभर रही है, ये ठीक नहीं दिखाई दे रही है। ये रेखा होने के कारण व्यक्ति के जीवन में जो पैसों का मामला है उसमें ये संघर्ष करवाती है। कितना भी पैसा आ जाए हाथ में, खर्चे ऐसे आ जाते हैं कि ये पैसा जैसे आया था वैसे चला भी जाता है। तो पैसों के मामले में ये संघर्ष को दिखाता है, ये इस चीज़ की लकीर यहाँ पे दिख रही है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे करते हैं तो चंद्रमा से निकलकर एक करियर और धन की रेखा आगे बढ़ रही है, लेकिन एकाएक हृदय की रेखा में समाहित हो रही है और फिर छप्पनवें वर्ष से ये बहुत सुंदर अवस्था में आ रही है। देखिएगा, अगर आप अपने करियर के मामले में और धन के मामले में पूरी तरह से अस्थायित्व पाना चाहते हैं तो एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और रात्रि के समय का महालक्ष्मी का उपाय जरूर करें। अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो निश्चित देख, देखेंगे आप तो एक से डेढ़ साल, अठारह महीने का इसका टाइम होता है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इन उपायों का शानदार प्रभाव आपके जीवन पर प्रैक्टिकल रूप में उभरेगा। जहां आपका करियर का क्षेत्र अस्थायित्व की ओर पूरी तरह चलने बैठ जाएगा, वहीं धन का मामला अस्थायी रूप प्राप्त कर लेगा। और फिर चाहे करियर का मामला है, चाहे धन का मामला है, उसमें अस्थायित्व की स्थिति पैदा हो जाएगी। और जब इन चीज़ों में अस्थायित्व आ जाता है तो जीवन वास्तव में बहुत शानदार स्थिति को पैदा करता है। ये स्पष्ट तरीके को बता रहा है, ये चीज़ें आपको करनी है। एक चीज़ का ध्यान रखना है, भावनाओं में आके और जल्दबाजी से बचना है। अगर बड़ा निर्णय लेते हैं तो नुकसान को दिखा रहा है। और ठीक अगर आप देखेंगे आपके अंगूठे को, दूसरा वाला पोरवा पहले वाले पोरवे से बहुत बड़ा है। ये भी इसी चीज़ को बता रहा है कि आप अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में कर सकते हैं। निर्णयों के कारण आपका नुकसान हो सकता है। आपको बड़ा सोच समझकर जीवन में निर्णय लेना है। और देखिएगा, निश्चित तौर पे अगर हम देखें तो आपका बुढ़ापा बहुत शानदार रहने वाला है और जीवन में जो है अच्छी स्थिति को प्राप्त करने वाले हैं, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो एक रेखा आपकी केतु से, सॉरी, राहु से निकल करके और यहाँ पे दो भागों में बट रही है और यहाँ पे कट रही है। इसके प्रभाव को इसने पूरी तरह से खत्म कर लिया। वैसे ये रेखा जब राहु से निकलती है तो व्यक्ति को बहुत तेज बना लेती है, बहुत बुद्धिमान बना लेती है और ऐसा व्यक्ति अपना काम एन केन प्रकारेण निकलवाने में माहिर होता है। ऐसे लोगों का समाज में उच्च लोगों के साथ उठना बैठना होता है। वो लोग भी जातक को यूज करते हैं और वक्त आने पर जातक भी अपना काम निकलवाने में माहिर होता है। इतनी स्ट्रांग रेखा होती है ये, लेकिन आगे पूरी तरह से कट गई है। इसका पूरा प्रभाव यहाँ पे इस रेखा ने खत्म कर लिया है। इसका सूर्य का मैं उपाय दूंगा जिससे नेगेटिव प्रभाव हट जाए और जीवन में पॉजिटिव प्रभाव इसका रहे।
एक रेखा इस तरह से जाती हुई बुद्ध की ओर जा रही है। अगर हम देखें दो तीन रेखाएँ स्पष्ट रूप में यहाँ आगे को बढ़ रही है। ये बहुत अच्छा है, ये आपके आयुष को बढ़ा रही है, आयुष अच्छा रहने वाला है आपका और जीवन में निश्चित ही सफलता जबरदस्त रहेगी, इस चीज को बता रही है। व्यवसाय अगर कर रहे हो तो आगे लक्ष्मी की कृपा होने पर, करियर और धन की रेखा का स्पष्ट और सुंदर होने पर आपको जो है व्यवसाय में बड़ी तरक्की मिलने वाली है। और बोलने के ढंग के कारण भी आप अपने जीवन काल में अच्छा पैसा कमाएँगे, ये दिखाई दे रहा है। लेकिन अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, इस बात की ओर भी जो है ये इशारा कर रहा है। अब देखिएगा, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में बड़ा विश्वास आपका बना हुआ रहेगा। कर्म में जो है बहुत ज़्यादा विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व तो आपका है, कर्मशील पुरुष है और कर्म में किसी प्रकार की कायरता नहीं दिखाई दे रही है। यश प्राप्त करने की, धन प्राप्त करने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी, मान सम्मान प्रतिष्ठा रहे, इस प्रकार की इच्छा दिखाई दे रही है। दोनों उंगलियाँ बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का ज़्यादातर लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। यहाँ पे गैप दिख रहा है। जब जब आपकी कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, उसका प्रभाव आपके जीवन में गहरा और लंबा जरूर पड़ेगा। सबसे छोटी उंगली देखें तो ये भी इस प्रकार जा रही है। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी, लेकिन मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग वगैरह में थोड़ी कमी भी रहेगी। थोड़ा नाखून बढ़ाएँ तो आपके लिए ये बहुत शानदार रहने वाला है। इसका मैंने बता ही दिया है आपका। अब अगर हम देखते हैं आपका शुक्र के पर्वत को, शुक्र का पर्वत आपका शानदार तो है, लेकिन वर्तमान में इसमें बहुत सारी रेखाओं का जन्म हो रहा है, जो स्पष्ट तौर पे बता रहा है कि किसी चीज को लेके आप उलझन में हैं, दुविधा में हैं और उस उलझन और दुविधा के कारण आप बहुत ज़्यादा सोचने बैठ गए हैं और उस सोचने के कारण चिंताएँ भी कर रहे हैं। कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, तो भी आपकी दृष्टि से अभाव की स्थिति हल्के रूप में नजर आ रही है। लाख प्रयास करने पर भी, सारे साधन होने के बावजूद भी जो वास्तविक सुख है, चाहे वो सांसारिक सुख हो, शारीरिक सुख हो, चाहे वो मानसिक सुख हो, चाहे दाम्पत्य जीवन का सुख हो, चाहे पारिवारिक सुख हो, चाहे कुटुंब का सुख हो, चाहे भौतिक सुख सुविधाओं का सुख हो, कोई भी सुख हो, उसमें पूर्णता नहीं दिखाई दे रही है। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया में दे रहा हूँ, उसको जरूर करेगा, ये समस्या हट जाएगा। हाँ, आपके अगर हम दोनों मंगल देखते हैं, दोनों मंगल आपके बहुत अच्छे हैं, जो पराक्रम को दे रहे हैं, एनर्जेटिक स्वभाव देते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं।
यहाँ पे अगर देखें ये बहुत ज़्यादा उभर रहा है। ये बात तो निश्चित है, भोजन प्रिय बहुत ज़्यादा रहेंगे, हर समय कुछ ना कुछ खाते रहने की प्रवृत्ति भी जन्म ले सकती है। और थोड़ा सा भी जो है ऊपर उठे तो ईगो प्रॉब्लम ज़्यादा रह सकती है। तो इसको ठीक करने के लिए भगवान विष्णु की निरंतर सेवा करें, ठीक है ना। शांताकारम भुजगशयनम पद्मनाभम सुरेशम वाला जो स्तुति है, छोटी सी दो चार सेकंड की, उसको कहते जाएं, या मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ ध्वज, जो ये वाली स्तुति है, इसी को कहिएगा पूजा के समय दो दो चार सेकंड में, तो ये चीज़ आपकी ठीक होने बैठ जाएगी। बहुत कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको। शनि आपका बहुत अच्छा है, अच्छी परिणाम देता हुआ दिखाई दे रहा है और आगे भी अच्छा परिणाम देगा। सूर्य में कटकटाव की स्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है, इसकी वजह से थोड़ी सी चीज़ें जो है अनबैलेंस हो गई है। इसकी वजह से सारा कुछ योग बनते हुए भी उसका पूरा फायदा जो मिलना चाहिए जीवन में नहीं मिल पा रहा है। इनके कारण अगर हम देखें तो जो प्रयास आपके द्वारा बहुत मजबूती से किए जा रहे हैं, उनमें उस उतनी मजबूती से सफलता नहीं मिल पा रही है। जितना आप निखर करके मेहनत कर रहे हैं, परख करके जो है परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, जिस प्रकार से मिलना चाहिए नहीं मिल पा रहा है। जो क्वालिटी आपके अंदर है, जो योग्यताएं हैं, उस तरह से चीज़ें अभी निखर नहीं रही है, जिस प्रकार से उभर के आनी चाहिए थी नहीं उभर रही है। एक सहजता से, एक सहजता से जैसे रास्ता मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पा रहा है। रास्ता कहीं ना कहीं भटकाव की ओर जा रहा है। और दूसरी बात देखें, जब सूर्य इस प्रकार से होता है, मैं पहले भी कह चुका हूं कई वीडियो में, तो ऐसा व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाता है तो व्यापार में जो वास्तविक विस्तार होना चाहिए, जो फैलाव होना चाहिए, वो नहीं हो पाता है। ऐसे में व्यक्ति अगर नौकरी भी कर रहा हो, चाहे प्राइवेट हो या सरकारी हो, जो ग्रोथ उसको मिलनी चाहिए उसकी काबिलियत के अनुसार या उसके समय के अनुसार, वो काबिलियत नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। और ये बताता है कि निश्चित रूप से आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण ये चीज़ें घटित हो रही हैं। इसके लिए आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दी जाएगी ऑडियो के माध्यम से और सूर्य उपासना दी जाएगी। निश्चित तौर पे जरूर करें, आपको बहुत अच्छा लाभ निश्चित रूप से प्राप्त होगा, लेकिन ये आपके करने के ऊपर डिपेंड करेगा। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा ज़्यादा रहेगी। यहाँ पे अच्छी रेखाएं खड़ी हैं जो आपके व्यावसायिक दिमाग को बताती है, बुद्धि को बताती है, आपके सेवा भाव को बताती है, आपकी वाणी की ताकत को बताती है। लेकिन अभी ये थोड़ा सा कमज़ोर है तो भौतिक सुख सुविधाओं में कमी देता है।
चंद्रमा की स्थिति थोड़ा अनबैलेंस है, अभी पूरी तरह बैलेंस नहीं है, थोड़ा मन गड़बड़ रहता है, इसकी वजह से कभी-कभी मानसिक परेशानी ये दे देता है। हो सकता है भावुकता भी देता होगा या इमोशनली थोड़ा परेशान कर लेता होगा, दिखाई दे रहा है। मन कभी-कभी व्याकुल रहेगा, भटक सकता है या कार्य में मन नहीं लग सकता, इस चीज़ की दिखाई दे रहा है। और थोड़ा अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखिएगा, पेट का ध्यान रखिएगा और नींद आने में हल्की दिक्कतों का निश्चित ही सामना करना पड़ सकता है। इस प्रकार की चीज़ों को ये बता रहा है। यहाँ पे तीन लकीरें हैं। जीवन में स्वास्थ्य आने वाले समय में अच्छा रहेगा, आरोग्य अच्छा रहेगा, तंदुरुस्ती अच्छी रहेगी। धन संपत्ति का मामला हो तो आगे जो है इसमें सरलता भी आ जाएगी और स्थिरता भी आ जाएगी। सुख निश्चित तौर पे देखा जाए तो चाहे स्वास्थ्य का सुख हो, धन का सुख हो, ऐश्वर्य भोगने का सुख है, वो भी मिलेगा। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा आपका केतु दोषयुक्त है तो कोई ना कोई चिंता भी अभी कुछ समय तक रहेगी और हल्का संघर्ष को भी ये दिखा रहा है। सूर्य के अलावा जो ज़्यादा परिणाम दे रहा है, आपकी हथेली की कुछ लकीरें दे रही है, जो अनायास ही एक हल्के रूप में जो है जाल धीरे धीरे बना रही है और इसका पहला प्रभाव आपके मन और मस्तिष्क पे पड़ रहा है। कहीं ना कहीं उलझन देती हुई दिखाई दे रही है ये लकीरें, कहीं ना कहीं जो है दुविधाएँ देती हुई, कन्फ्यूजन देती हुई, और कहीं ना कहीं जो है अगर हम देखें तो जो निर्णय लेने की आपकी ताकत है उसको छीण करती हुई दिखाई दे रही है। और जैसे जैसे बढ़ती जाएगी इसका प्रभाव बढ़ेगा, इसको यहीं पे रोकना बहुत जरूरी है। दूसरा, इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ रहा है। कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से ये हल्के बीमारों की तरफ आपको ले जा रही है, इससे आपको बच के रहना है। तीसरा, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, ये विकार देने की कोशिश कर रही है। आगे अगर ज़्यादा बढ़ जाती है तो प्रैक्टिकल रूप में वो विकार ज़्यादा दिखाई देंगे। चौथा, इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ता हुआ दिख रहा है, चाहे वो पारिवारिक रिश्ते हों, दाम्पत्य जीवन के रिश्ते हों, कुटुंब के रिश्ते हों या सामाजिक रिश्ते हों, प्रोफेशनल रिश्ते हों, उसका जो सुखद भोग है उस सुखद भोग को पाने में असमर्थता की ओर ये आपको ले जा रही है। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उसको ये बाधित करने का काम करने की कोशिश कर रही है और आपकी सफलता के स्तर को घटा रही है। देखिएगा मैं आपको क्या दूंगा इसके लिए।
दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, साथ में सूर्य उपासना, और एक मैं आपको वनस्पति स्नान दे रहा हूँ। ये चार चीजें मैं दे रहा हूँ और जो बहुत सरल हैं और आप अपने दैनिक जीवन में कर भी सकते हैं और उसका प्रैक्टिकल रूप में प्रभाव भी देख सकते हैं। ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। करना आप, फिर देखना, फिर बताना कैसा है। इस वीडियो में बहरहाल इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।